अयोध्या नगरी राम जन भूमी के प्रावन प्रतिष्ठा में मात रव चंद दिन ही शेश मात बचे हैं और पूरी अयोध्या मानवाज दुलहन की तरह सज रही है और हो भी क्यों ना आखिर राम लला जो आ रहे हैं नेरे जोपडी के भागाज खुल जाएंगे तामाएंगे मेरे जोपड़ी के भागा आज खुल जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे तो अंगरा सजांगे यूपी पुलिस की चाक चौबन देख मानो ऐसा लगता है कि आज पूरिय योध्या नगरी छावनी में तब्दील हो गई है राम आएंगे तो अंगरा सजांगे दीप जला के दिवारी में बनाएंगे राम आएंगे तो अंगरा सजांगे बहराल अब हम आपका जादा वक्त जायना करते हुए सीधे आपको लिए चलते हैं आयोध्या नगरी में और दिखाते हैं कि कैसे इस आयोध्या नगरी को सजाने में ये लोग दिन रात लगे हुए हैं आपको लिए जाएंगे तामाएंगे राम जोली गे तो पाल ना जोलांगे मीठे मीठे भजन मैं सुनाओंगे जोंचो लेगे तो पाल ना जोलांगे मीठे मीठे भजन मैं सुनाओंगे तारी जिन्सफ़ी के साइग दुफ्स आब जाएंगे बहुत दाद में लिवर यहांपे काम कर रहे हैं लेवर, कुछ लभणविं से हैं ,कुछ हर्दो केते हैं , दिली से भी आएं हैं , जैसे का काम है न ही जो इसके एक्सपर्ट अजमी माड़ हैं , वहा जहां मिले हैं हमगायान मीदी यहाज अठारी था माशाए है , इसए आप्या था कि वो पूरी ताकत लगा दिया है कि हम जो है मान्य प्रभू शिराम के जो है प्रांट प्रतिष्टा के पहले दो-चार दिन पहले ही उपना काम खतम करके जो है बागी जो साथ सज्जा यह समय काम बचा हुआ है इन सब पे दो-चार दिन का समय मिल जाए ध्यान देने के जिससे 22 तारीक को आने वाले हमारे इतने महमान आ रहे हैं कहा कहा से लोग आ रहे हैं और उनको यहां पे कोई कमी बेसी ना दिखी इसी छक्र में प्रशाषन प्लिस जो है यहां के छेकेदार, मजदूर यहां के कम करने वाले लोग सब यो पूरी ताकत लगा के लगे का है कि मैं तो रुची रुची बोग लगाऊंगी आखनी शेरी मेरा उखिलाऊंगी सडकों पे इतनी सफाई सजा देख लगता ही नहीं कि ये सडके पहले वाली आयोध्या की है आखे हो है क्यों ना आयोध्या विकास की पत्र पर अगसर जो हो चला है मेरे छोपड़ी के भागाज खल जाएंगे रामाएंगे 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 कहा जाता रहा है कि जिसने हनुमान गड़ी के दर्शन ना किये तो उसे राम मंदिर दर्शन का भी कोई पूने नहीं मिलता तो फिर मित्रों आपको सबसे पहले हम हनुमान गड़ी के दर्शन करवाते हैं और जाते हैं कि यहां राम लला के मंदिर को पुजारी भक्तिगाण कैसे देखते हैं के भागाच भुल्य जाएंगे रामाएंगे राम छूली गितो पाल ना जो लांगे मीठे मीठे भजन दूनांगे चाल झूली जो पाल ना जो लांगी कि यह तो आप भी बता सकते हो आप कब आए थे जाख इस बीच्म मैं आपका कब आना हुआ था जिम आद कावर्ध healthier घ्रा तो आपको कैसा लग रहा था अप कैसा लग रहा है आपके कहने के नाति यह मैं कहूंगा तो कहेंगे बीजेपिक एजेंट है इसलिए असा बोल ले हैं बदलाओ हुई जो बदलाओ चाहिए था उस परकार से अयोध्या बदल रही है सज रही है सबर रही है और प्रयास है आयोध्या सजाने के लिए चाहिए मोजी जी हो पर अस्थापित हो विश्ट पटल पर अस्थापित हो देश और दुनिया में रहने वाले सब्सक्राइब हिंदू रामभग प्रेटक और और भी लोग जो लोग है जिरको सब्सक्राइब से नहीं वास्ता आए जो सरक घूमना चाहते हैं ऐसे लोग आध्या आवे उनको कि थाओं समझ्त भड्रेण की सहरत मैं तुर्णां टर्म हो एकाटाओ धर्म की जय हो अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्वाव हो, विश्व का कल्यान हो, तो विश्व बंधुत की भाव सनातन परमपरा में, सनातन पक्तिति में, इसके नाते काम ना करेंगे, कि आप लोग जो भाइस तारीक उ एध्या नहीं आपा रहा हैं, वो अपने अपने घरों में ह भगवानायम के फोटो रखें, उस पांजली करें, बावानजली करें, और भगवान से प्रात्ना करें के हेटा को जे, पूरे बिस्म हमन साम्ति अस्था दिखें। हम सब लोग बहुत खुश हैं, जो बाहर से लोग आ रहे हैं, वो सब भी बहुत खुश हैं, और हम ही कहेंगे राम लाला का दर्शन करिये, और यहां भूम्य चाड़ी आनंद लीजे, और तब देखें कैसे आनंद यान लिता है। हम लोग अध्या में बच्पन से ही हैं, देख रहे थे यहां पर कोई भी राजनेता आने में बहुत कदर आते थे। लोग फैजाबाद तक आते थे, इसके बाद वहीं सुआफिस चले जाते थे। आज सभी अध्या आना चाहते हैं, जो भी पक्ष में थे। अध्या में बहुत परिवर्तन हुआ है। यहां की गलियां चोड़ी हो रही है, यहां रास्ता बड़े सुंदर धंग से बनाए जा रहे हैं। जो चेरण सेरण अध्या थी आज नौ नवीन एकदम भग रूप लेकर के सब के सामने हैं, हम देखी रहे हैं। और हमारा जो 500 सालों से जो हमारा विबाद था राम दिन भूमी के अस्तित्यों के लिए वाज हमारे सामने हैं। भग दिब नवीन तम मंदिर में तिराम दला पर उब राजमान हो रहे हैं, हम सब लोगों का पड़ा ही जो अपने आपों से हम सब दर्शन कर पा रहे हैं। तो फिर दोस्तों अब हम आप सभी को लिए चलते हैं राम लला के मंदिर के दर्शन करवाने हैं। अब बात करेंगे यहां पर कुछ भक्तों से और जानेंगे कि इस राम मंदिर के दर्शन कर उन्हें कैसा लगा। राम जूलेगे तो पाल ना जुलाँगे, मीठे मीठे भजन मैं सुनाँगे। जूलेगे, मीठे जोपड़ी के भागाच कुल जाएंगे, कामाएंगे। मैं तो रुची रुची वोग लगाँगी, आखन में शेरी मैं राम। सबसे पहले तो देशरी राम सारे अपने द्रश्चकों को, एक्ट्यूली एक कोरीडर की तो पूरी कोशिश हो रही है। पूरीडर जिस आप साब देख रहे हैं ये साइड। पूरा चेकिंग पॉइंट बन रहा है। आगे भी एक चेकिंग पॉइंट बन रहा है। मंदिर ग्राउन फ्लोर बहुत लगबक पूरा रेडी हो गया है। सतावान एककड में जिससाब से कोरीडोर ये बनाने जा रहे है। अगले भारत वर्ष में मुझे लगता है मोदी जी ने प्रंड लिया है कि जो भी काम करते हैं सबसे बड़ा करते हैं। अपना पूरे दुनिया के लोग सबसे बड़ी हमारी सरदार पटेल की जो मुर्ती है। वो मोदी जी ने बनाई। अभी कल हाली में उन्होंने पूरा अपने इंडिया का सबसे बड़ा ब्रिज बनाया। वैसे ही राम मंदिर भी मेरे को लगता भव्य मंदिर अपने सारे मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर बनने जा रहा है। जो सतर से असी एकड़ का कोरिडोर के अंदर पूरा एवध्या का नाम इन्होंने पूरे अपने बारत वर्शनिंग अपने पूरी दुनिया में आगे चलके होगा इसलिए सबसे पहले तो मोदी जी और योगी जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद और भगवान आगे सब बहुत अच्छा करे जैश्री राम अब अपना पर्चे जी सर्मा रिशी कुंद्रा डेली से हूँ अजी पाफी नाराज की जी जारे जारे है इस उठा में कर दोगों में कि उनका खेला यह है कि यहां पर सरकार जो है जमीनी अक्वाइट नहीं सर यह तो अगर बड़ा कॉरीडर करना है तो एक मेजर स्टैप लेना ही पड़ेगा यह जो योगी जी को कोटी-कोटी नमन जीन्होंने इतना बड़ा स्टैप लिया और मोती जी अच्ति जी को फोती कोटी-कोटी नमन एक हिंदु हिंदु तो एक िन्हो ने जो मंदिर बना है यह बहुत बड़ी बात ही यह मारा इंटर्यूper जी पर रह बहुत अच्छा लगा है और यहां दर्शन करने को तो बहुत कुछ है और पूरा योध्या का वर्णन करना मात्र एक वीडियो में असंभव होगा लेकिन फिर भी हम आपको अब लिये चलते हैं राम लला के मंदर से मात्र एक किलो मिटर की दूरी पर त्थित नए आयोध्या रेल्वे स्टेशन की ओर और अब हम आपको दिखाते हैं यह रेल्वे स्टेशन जो किसी एरपोर्ट से कम नहीं है राम आएंगे तो अंग रास जाओंगी दीफ जला के दिवाली मैं बनाओंगी राम आएंगे तो अंग रास जाओंगी दीफ जला के दिवाली मैं बनाओंगी मेरे जन्मों के साए पाप बित जाएंगे राम आएंगे मेरे जोपड़ी के भागाज खुल जाएंगे राम आएंगे अयोध्या नगरी में एक चौक ऐसा भी है जो श्रीमती लता मंगेशकर जी को समर्पित है और इसे लता मंगेशकर चौक कहा जाता है जिसे मानों दुल्हन की तरह सजाद दिया गया हो राम जूलिगे तो पाल ना जूलांगे मीठे मीठे भजन दो मैं सुनांगे जूलिगे तो पाल ना जूलांगे मीठे मीठे भजन दो मैं सुनांगे मेरे जिन्दगी के सारे रुख निट जाएंगे तामाएंगे मेरे जोपड़ी के भगाज खुल जाएंगे तामाएंगे में तो रुची रुची वोग लगाऊंगे अब वक्त हो चला है हमारी अंतिम विदाई का लेकिन जरा रुकिए अयोध्या आए और माता सर्यू नदी के दर्शन नहीं हुए ये तो सही नहीं है चलिए फिर जल्दी से आपका जादा वक्त जाया ना करते हुए अब हम आपको सीधी लिए चलते हैं माता सर्यू के दर्शन के लिए और आपको माता सर्यू की आर्थी के भी दर्शन करवाएंगे राम जूलेंगे तो पाल ना जुलांगे मीठे मीठे भजन मैं सुनांगे राम जूलेंगे तो पाल ना जुलांगे मीठे मीठे भजन मैं सुनांगे आज पूरी आयोध्या नगरी मोदी जी के गुनगान गाते हुए नहीं ठक रही और हो भी क्यों ना आखिर स्री राम जी ने मोदी और योगी को मंदिर बनवाने का एक माध्यम जो बनाया है जै श्री राम